हेलो श्टुडेंट्स क्लास फेप्त सब्जेक्ट मैदमेटिक्स चैप्टर नमबर फेप्त एक्सरसाइज 5.5 फर्स्ट कोशन है फिलिंदी व्लेंक्स फिलिंदी व्लेंक्स में देखो आप क्या देख रहा हूँ जब आपको पता है जब आपको पता है जब आप किसी भी नमबर में 0 एट करते हो क्या कोई फर्क परता है नहीं तो कितना आजाएगा 5.7 का 5.7 अब इसके बाद सेकंड वाला देखो इसमें भूला गया है आप 3.13 में ऐसा कौन सा नमबर आप माइनस कर दें ताकि हमारा 3.13 ही आजाए तो पता हो क्या माइनस कर देंगे 0 आपको क्या माइनस कर दोगे 0 आप यहां पर कितना लिखा हुआ है 8.15 तो यहां पर भी है मतलब क्या करना है आपको एड करना है एड कैसे करेंगे इंगे क ہے रहा है अजय आप ए डिनोमिनेटर को लिख रहा है वो 48 सेम वह नहीं सेम कैसे करेंगे LCM लेके LCM किसका लेते हैं Denominator का 20 और 50 नहीं आपका क्या है Denominator है 15 और 20 का LCM कितना आजाएगा 60 आपके साइड में Complete LCM लिया गया है कितना आगया 60 तो आपने क्या किया 60 लिख दिया 9 था 9 से तो आपको बोलना नहीं है 9 का 9 लिख दिया Multiply का साइड 20 से हमने 60 में डिवाइड किया कितने टाइम जाएगा 3 टाइम प्लस का प्लस 13 से हमने बोलना नहीं है तो 13 का 13 लिख दिया 15 से 60 में डिवाइड करेंगे कितने टाइम जाएगा 4 टाइम और इन सब क्या कर दिना आपको Multiply Multiply किया तो कितना आगया आपको क्या करना है इस टाइप से सारी कॉशन सॉल्फ करने है यह वाला देखो यह Mixed Form में है Mixed से आपको Improper में Convert करना है कैसे करेंगे देखो सबसे पहले 3 का Multiply 3 में करते है 3 3 जा 9 और देखो ओपर जो भी नंबर रहता उसमें एड़ कर देते है 9 और 2 क्या हो गया 11 यह देखो 4 बन जा 4 और 5 तो कितना हो गया 5 अपन 4 इनका क्या कर देंगे आप एड़ कर देंगे तो यह वाला कॉशन बन गया और आपको कॉशन सॉल्फ हो साएगा यह देखो कैसे है हाँ यह रहा है कॉशन नमबर 6 वाला यह आपको बहुत एजली हो साएगा कैसे करना है देखो यहाँ पर 3 था 3 की नीचे कुश नहीं है तो हमने क्या लिग दिया 1 प्लस था अब यह देखो मिक्स फॉर्म में है इसको आपको क्या करना है इंप्रॉपर में कैसे करते हो 9 का मुल्टिप्लाई 1 में किया 9 बन जा 9 और 9 और 4 कितना हो गया 13 तो देखो यहाँ पर नोट कर दिया यह देखो 3 टूजा 6 6 और 2 8 8 अपॉन 3 हमने नोट कर दिया नीचे अब देखो हमें पता है क्या कर तैम क्या करने है सीम करने है तो हम क्या कर दि nhके मर्टिप्लाई कर ל장 ग था 2 8 क्या लाइं है 9 5 भी बन Всем candles कर कितने टाइम आइगा 9 ता डीको 9 लिख दिया 9 से 9 में में टिवाइट करें गे कितने टाइम टाइम लेगा से 9, कितने टाइमस आएगा 3 ताइम नहीं क्या किया इन सब का multiply किया मुल्डिप्लाइ करने ही पर फिर इन सब का add कर दिया तो इस ताइप से आपको क्या करने है यह कॉश्चन क्या सॉल्व करने है अप सी बालब कॉश्चन है 1 note कर दिया, अब देखो नीचे side 7, LCM 1 और 7 का LCM कितना हैगा 7, तो आपने 7 लिख दिया अब आपने क्या किया, 10 से तो मैं कोई मतलब नहीं, तो हमने सबसे पहले जैसी process आँगे करते थे, तो same, same भई ही process करनी है फिर क्या किया, 10 का multiply 7 में minus 6 multiply 1, क्योंकि 7 से 7 में डिवाइट करेंगे, कितने टाइम आएगा 1 ताइम, तो कितना हाज आएगा 6, अब 70 में से 6 माइनस होगा, कितना हाज आएगा 64 और अपन में नीचे कितना था, 7, तो हमारा कितना हो गया, 64 अपन 7 तो इस टाइब से आपको caution solve करने हैं, यह वाला caution देगो, इसमें भी आपको एक mix form में दिया गया, हमें improper में बना लेना है, improper में हम कैसे बनाते हैं, 9 का multiply 2 में करके, 4 एट करके तो इस टाइब से आपको यह वाला caution में बना लेना है बहुत easy caution है, कुछ नहीं करना है, नीचे कर जो denominator है, उनमें आपको LCM लेते जाना है, और उपर वाली number, नीचे वाली denominator से divide करना है, divide करने के बाद multiply करना है, और फिर उन्स आपको add कर दीना है, या minus का sign होगा, तो minus कर दीना है, और आपका caution complete solve हो जाएगा अब question number D question number D भी बहुत easy है, इसमें यह आपको solve, जैसे हमने उपर के caution यह सेम question number D भी आपको एक बाद try करना है